अगर आप जानना चाहते हो कि गोडैडी के cPanel में एक से ज़्यादा डोमेन्स किस तरह से ऐड करते हैं तो ये वीडियो आपके काम का है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो हाय दोस्तों, मैं हूं सोनवीर सिंह। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने गोडैडी के अकाउंट में और cPanel के अकाउंट में लॉगिन होना पड़ेगा, जो कि मैं पहले से हूं। तो यहाँ पर मैं अपना ब्राउज़र ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर देखोगे यहाँ पर कि ये मेरा गोडैडी का अकाउंट है, यहाँ पर ऑलरेडी मैं लॉग्ड इन हूँ। तो यहाँ पर मैं अपने my product पे क्लिक करके आपको वो डोमेन दिखा देता हूँ जिस डोमेन को मैं ऐड करने वाला हूँ। तो यहाँ पर ये वाला डोमेन है, ये रहा सोनवीर से sonvirtech डॉट कॉम। ये मैंने कुछ ही दिन पहले परचेज़ किया है और इसी के नाम पे इस चैनल का नाम है सोनवीर टेक। ओके, तो इस डोमेन को यहाँ पे मैं ऐड करने वाला हूँ अपने cPanel में। तो अभी cPanel यहाँ पे मेरा ये रहा, ऑलरेडी मैं पहले से लॉग्ड इन हूँ, ठीक है। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा जो डोमेन कहीं भी ऐड नहीं है, कहीं भी होस्ट नहीं है, तो उसका डीएनएस में पार्क दिखाएगा, यानी कि पार्कड दिखाएगा। ओके, तो यहाँ पर देखोगे कि जो एक ही वैल्यू है यहाँ पे, ये पार्कड है, ठीक है। जैसे इसको मैं ऐड कर दूंगा, यानी कि इसको होस्ट कर दूंगा, तो यहाँ पे जो सर्वर है मेरा, जो होस्टिंग सर्वर है, उसका आईपी एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा। तो अभी देख लीजिए और फिर हम दिखाएंगे बाद में जब ऐड कर देंगे, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी इसको ऐसे रहने देता हूँ और हम चलते हैं अपने कहाँ पर, अपने cPanel पे। और cPanel में आपको एक ऑप्शन मिलेगा आपको डोमेन्स करके, ठीक है। ये डोमेन्स है यहाँ पे, हो सकता है आपका किसी और कंपनी का होस्टिंग हो, ठीक है। तो आपको आपको डोमेन्स पे जाना है। तो मैं डोमेन्स पे जाऊंगा और यहाँ पे देखेंगे पहले डोमेन्स के मैंने कितने डोमेन ऐड कर रखे हैं। जो मेरा होस्टिंग प्लान है, उस होस्टिंग प्लान क्या है कि मैं उसमें पांच डोमेन ऐड कर सकता हूँ। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने तीन डोमेन्स ऐड कर रखे हैं, तो दो डोमेन और ऐड कर सकता हूँ। तो अभी ये चौथा डोमेन है जो मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी वापस चलते हैं अपने डैशबोर्ड पे। तो यहाँ पे जाना है हमें डोमेन्स में और डोमेन्स पे जाना है एड ऑन डोमेन्स। तो मैं एड ऑन डोमेन्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर उस डोमेन का नाम लिखना है जो डोमेन आपने परचेज किया है और अभी तक उसको आपने कहीं भी ऐड नहीं किया है और उसे फर्स्ट टाइम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं उस डोमेन का नाम लिख देता हूँ। तो सोनवी टेक है यहाँ पे, ठीक है। तो ये डोमेन है Sonvirtech, S O N V I R T E C H और डॉट कॉम, ठीक है। तो वो यहाँ पर लिखना है, ओके। तो वो लिख देता हूँ यहाँ पे। और रूट डायरेक्टरी यहाँ हमारी है कि पब्लिक एच टी एम एल और सोनवी टेक डॉट कॉम। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे, create an F T P account associate with this add on domains. तो अभी एफ टी पी अकाउंट हमको नहीं बनाना है। एफ टी पी अकाउंट पे हम फिर कभी कोई वीडियो बनाएंगे, उस पर अच्छे समझाएंगे कि एफ टी पी होता क्या है। अगर आपके पास कोई कोडिंग की वेबसाइट है, चाहे एच टी एम एल की है, पी एच पी, जो भी कोडिंग की वेबसाइट है, आ, तो वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है। डायरेक्ट हमें अपना cPanel खोलना नहीं पड़ेगा फाइल्स को अपलोड करने के लिए, तो हम एफ टी पी अकाउंट्स के ज़रिए हम जैसे फाइल जिला के ज़रिए हम अपना फाइल्स को, डाटा को अपने होस्टिंग, जो होस्टिंग डोमेन्स है वहाँ पे जाके हम ऐड कर सकते हैं। ओके, तो अभी से मैं अनचेक कर रहा हूँ, फिलहाल अभी मुझे एफ टी पी अकाउंट नहीं बनाना है, ठीक है। और ये सारा डिटेल यहाँ पर डालने के बाद जस्ट आपको ऐड डोमेन्स पे आपको क्लिक करना है। देखो नीचे देखोगे कि जो एड ऑन डोमेन्स में क्या है, सोनवीर सिंह डॉट कॉम और वेबटेक डॉट कॉम है। जैसे इस पर मैं ऐड डोमेन्स करूँगा तो एक तीसरा डोमेन और आ जाएगा, तो मैं ऐड डोमेन्स पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो अभी यहाँ पर क्या है कि the add on domain Sonvirtech dot com has been created. तो यहाँ पर जो मेरा डोमेन है ऐड हो गया है। तो एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं इस पर फिर से क्लिक करता हूँ डैशबोर्ड वाले पे और नीचे चलते हैं और डोमेन्स पे क्लिक करता हूँ। इस बार क्या है, डोमेन्स पे क्लिक करूँगा और देखूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे, अभी यहाँ पे मेरा देखो चौथा डोमेन यहाँ पे आ गया सोनवीर टेक डॉट कॉम। क्या आ गया, सोनवीर टेक डॉट कॉम, यानी कि ये ऐड हो गया। अभी क्या है, आप यहाँ पर या तो जो एच टी एम एल की साइट है उसे अपलोड कर सकते हो या फिर आप अपना वर्डप्रेस की साइट यहाँ पे सेटअप कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है कि मैं वर्डप्रेस की साइट यहाँ पे इस पर सेटअप करूँगा। जैसे मैं वर्डप्रेस की साइट सेटअप करूँगा तो उस पर वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पे ये ऐड हो गया। तो और अभी चलते हैं यहाँ पे देखते हैं, मैं इसके डैशबोर्ड पे जाता हूँ। डैशबोर्ड पे जाने के बाद यहाँ पे देखोगे कि जो जो ये मेरा जो होस्टिंग है यहाँ पे, ठीक है, उस होस्टिंग का शेयर्ड आईपी एड्रेस ये रहा। अगर ये आईपी एड्रेस वहाँ पे ऐड नहीं हुआ होगा तो इस आईपी एड्रेस को वहाँ पे मुझे ऐड करना है, कहाँ पर, इस डोमेन पे, ठीक है, डीएनएस पे जो पार्क्ड है। जैसे मैं इस पेज को रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे ये आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो हम यहाँ पे इसको ऐड करेंगे मैनुअली, ठीक है। तो वैसे तो अपने आप आ जाता है यहाँ पे, ठीक है, नहीं आता तब हम करते हैं। देखो अब यहाँ पे क्या है, ये ऑटोमेटिकली आ गया है। ये कब नहीं आएगा, जब आपका डोमेन अलग कंपनी का है, होस्टिंग अलग कंपनी की है, तब हमें कुछ ज़रूरत पड़ती है ऐड करने की, नहीं तो ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा आपका होस्टिंग और डोमेन्स दोनों गोडैडी या किसी अलग एक ही कंपनी के हैं। तो यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे जो डीएनएस है यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे मेरा ऐड हो गया। यहाँ पे देखो ये आईपी एड्रेस यहाँ पे मेरा आ गया, जो आईपी एड्रेस मेरा यहाँ पे यहाँ पर था, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने एक से ज़्यादा डोमेन्स को आप ऐड कर सकते हो, कि डिपेंड करता है कि आपका होस्टिंग प्लान कौन सा है। अगर एक से ज़्यादा डोमेन्स का होस्टिंग प्लान है तो एक से ज़्यादा डोमेन्स आप ऐड कर लीजिए, ठीक है।
तो इस तरह से हम अपना डोमेन्स ऐड करते हैं। अगर सब डोमेन ऐड कैसे बना, सब डोमेन कैसे बनाते हैं, अगर इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे बताएं कि भाई सब डोमेन हम किस तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो thank you for watching this video.